मीडिया चेक, सऊदी अरब का तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाने की खबर झूठी है, यह इंडियन मीडिया का प्रोपगेंडा है। GN News Mumbai fact check. The thirteenth of December 2021, Mumbai. कुछ दिनों से खबर सुनने में आ रही है कि सऊदी अरब ने तबलीगी जमात पर पाबंदी लगा दी है। गूगल करने पर आपको सिर्फ इंडियन मीडिया हाउसेज का ही लिंक मिलेगा, जिसमें ऐसी बात कही गई है। बहुत तलाश करने के बावजूद हमारी टीम को किसी इंटरनेशनल न्यूज चैनल का लिंक नहीं मिला जिसमें ऐसी कोई बात कही गई हो कि सऊदी ने तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाई हो। अगर सऊदी अरब ने तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाई होती तो ट्रथ वर्ल्ड और अल जजीरा दो चार न्यूज जरूर प्रकाशित करते, क्योंकि ये दोनों चैनल हर छोटी बड़ी बात पर सऊदी अरब की खिंचाई करते ही रहते हैं। लेकिन इन दोनों मीडिया हाउसेज पर भी ऐसी कोई न्यूज नहीं है। तब सवाल ये उठता है कि तबलीगी जमात पर पाबंदी की खबर सिर्फ इंडियन मीडिया में ही क्यों है? इससे पहले भी देश के मीडिया ने सऊदी स्कूलों में रामायण और महाभारत पढ़ाए जाने की फर्जी खबर चलाई थी। हकीकत यह है कि तबलीगी जमात पर पाबंदी लगाने की खबर झूठी है और इंडियन मीडिया का प्रोपगेंडा है। वास्तविकता ये है कि सऊदी अरब ने तबलीगी जमात पर कोई पाबंदी नहीं लगाई है, बल्कि उत्तरी अफ्रीका के संगठन अल अहबाब पर पाबंदी लगाई है, जो दावती और तबलीगी काम भी करता है। ट्वीट में साफ साफ संगठन का नाम लिखा हुआ है। सऊदी अरब के मिनिस्ट्री ऑफ इस्लामिक अफेयर्स का ये ट्वीट साफ साफ लिखता है कि अल अहबाब नाम का संगठन जो दावती और तबलीगी काम करता है, उसके बारे में जुमा के खुतबे में लोगों को आगाह किया जाए। इसलिए इंडियन मीडिया की किसी खबर पर बवाल करने और छाती पीटने से पहले खबर की तस्दीक कर लेना चाहिए।